Good evening everyone, welcome to zero I S. Zero I S के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस महासंग्राम सीरीज़ में बात इंपॉर्टेंट टॉपिक में Tribes of jharkhand और उसके कल्चर की। तो झारखंड की जनजातियों के साथ उसकी संस्कृति के बारे में मैं ये डिटेल टॉपिक लेके आई हूँ, जिसमें कंप्लीट जानकारी है और इससे फाइव क्वेश्चंस, इससे भी ज़्यादा कई बार जो है झारखंड के पेपर टू वाले एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इसको ध्यान से पढ़ेंगे और मैंने हर एक जनजाति के बारे में उसकी डिटेल में समझाया है। तो it is important for JPSC, JSSC, उसके साथ ही सीडीपीओ के आने वाले प्रीलिम्स एग्जाम पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो like, subscribe and share zero IAS YouTube channel. तो मैंने इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जैसे मैयारी, तो ये विधवा विवाह है तो कौन सी जनजाति में प्रचलित है, साथ ही पूर्ण ये किसे कहा जाता है, तो ये सारे डिटेल्स मैंने बताए हैं। तो come to the point. Tribes of Jharkhand. So you can see the picture and the types of tribes which do which works, मतलब कौन सी जनजाति कौन सा कार्य करती है उस पर क्वेश्चन आते हैं। So you can see number one is dependent on forest and hunting. Hunting work is done by Sabar Pahadiya, Birajiya, Korwa and Birhor. इसको याद कर लेना है क्योंकि क्वेश्चन इसी टाइप से आते हैं कि किस जनजाति के द्वारा कौन से कार्य किए जाते हैं। तो Sabar Pahadiya, Birajiya, Korwa and Birhor, these are tribes who do dependent on forest and hunting. Shifting cultivation, तो मालेट, संथाल, सबर, कोरवा, पहाड़िया एंड बिरजिया। मालेट, संथाल, सबर, कोरवा एंड पहाड़िया और उसके साथ ही बिरजिया जो जनजाति है वो क्या करती है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन यानी कि झूम खेती करती है। और कोरवा जनजाति या शिफ्टिंग कल्टीवेशन पार्शियली यानी कि अंशतः ही करती है। Next point is dependent on animal husbandry and grazing. तो एनिमल हस्बेंड्री मतलब पशुपालन के साथ ग्रेजिंग कौन करता है, तो वो है खैरवाड़ जनजाति। खैरवाड़ से याद रख सकते हैं भगीरथ मांझी, जो कि खैरवाड़ आंदोलन से भी संबंधित थे। Next point is fixed agriculture और फार्मर। तो फिक्स्ड एग्रीकल्चर या फार्मिंग का वर्क कौन करती है, तो Munda, Santhal, Oraon and Ho tribes do fixed agricultural work. Next is general labourer और handicraft maker, who is the Lohar, Karmali, Chik Baraik, Mahali and Asur. This tribes do general labouring और हैंडीक्राफ्ट मेकिंग। संथाल एंड हो ये क्या काम करती है, तो ये जनरली फार्मिंग के साथ इंडस्ट्री वर्कर्स भी होते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं संथाल क्या कर रहे हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कर रहे हैं और उसके साथ ही ये इंडस्ट्री वर्कर्स भी हैं।
उसके साथ एजुकेटेड में भी देख सकते हैं कि संथालों का नाम आता है। तो एजुकेटेड वाइट वर्कर्स यानी कि जो बिजनेस में लेबरर का काम भी करते हैं और वर्कर का काम करते हैं, साथ ही बिजनेसमैन भी कौन होते हैं, व्यापारी, तो होते हैं संथाल, मुंडा, हो, गोंड, भील एंड जितने क्रिश्चियन ट्राइब्स हैं जो कि क्रिश्चियनिटी को अपना चुके हैं, वैसे ट्राइब्स भी बिजनेसमैन के रूप में या वाइट वर्कर के रूप में देखे जा सकते हैं। तो here number one is Santhal. तो संथाल ट्राइब के बारे में, ये maximum in population of Jharkhand. तो ये झारखंड के 2001 के सेंसस के अनुसार जो झारखंड में सबसे सर्वाधिक आबादी किन की है तो संथालों की है, maximum in the population of Jharkhand. ये संथाली लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं जिसकी लिपि कौन सी है तो ओल चिकी। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है तो ये चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। संथाली लिपि कौन सी है तो ओल चिकी लिपि है। ये कहाँ पे रहते हैं तो दामन ए कोह, यहाँ पर एरिया आप मैप में देख सकते हैं, दामन ए कोह जो राजमहल के पास ये पहाड़ियाँ हैं और इसके आसपास वाले क्षेत्रों में बिहार के भागलपुर से लेकर के ये पूरा सिंहभूम का इलाका, यहाँ पे जो रहते हैं साहिबगंज वाला जो इलाका है, यहाँ पे रहते हैं संथाली पीपल। इसके साथ ही देख सकते हैं ईस्ट एंड वेस्ट सिंहभूम जो नीचे वाला पार्ट हो गया, और रांची, हजारीबाग, धनबाद में भी जो है संथाल ट्राइब्स पाई जाती हैं। तो ये एक गुड वेवर होते हैं, मतलब अच्छे बुनकर होते हैं। हालांकि इनके कपड़े पहनने का तरीका बहुत अलग होता है, जैसे ये घुटने तक ही अपना धोती जो पहनते हैं, ये लोग ज़्यादातर धोती पहनने का काम करते हैं, तो धोती इनकी जो रहती है घुटने के नीचे तक रहती है। और इनका वर्क क्या है तो हंटिंग एंड सेलिंग मीट, तो ये लोग हंटिंग का काम करते हैं और मीट सेलिंग करते हैं। उसके साथ ही पीछे आपने देखा कि ये एग्रीकल्चरल वर्क्स होते हैं वो भी करते हैं। Houses are joint with each other, no windows. इनके घर जो है एक दूसरे से सटे हुए रहते हैं और इनके बीच में गैप नहीं रहता। साथ ही इनके घरों में विंडो नहीं होती, खिड़कियां नहीं होती हैं। विलेज वन चीफ, इसमें इसके गांव के मुखिया या प्रधान को क्या कहा जाता है, मांझी कहा जाता है। इस गांव के मुखिया या सरदार को कहा जाता है मांझी। और संथाल जो है अपना प्रेयर यानी कि पूजा इनकी करते हैं तो ठाकुर जी की, और ये जादू टोना में स्पेशली ज़्यादा विश्वास रखते हैं, इसलिए वे ठाकुर जी को जादू टोने का निवारक भी मानते हैं। ये कौन-कौन से फेस्टिवल मनाते हैं तो इनमें सोहराई फेस्टिवल, सोहराई फेस्टिवल बहुत फेमस है, जिसमें ये भोजन के साथ राइस बियर यानी कि चावल से बनी हुई सब जो शराब है उनका भी उपभोग करते हैं। और ये सकरात फेस्टिवल जो है फरवरी में मनाते हैं और सकरात फेस्टिवल में इन लोगों के द्वारा विभिन्न समारोह जैसे रेस वगैरह का भी आयोजन किया जाता है। उसके साथ ही ये बाह्य पर्व जिसमें ऑफरिंग यानी कि बलि दिया जाता है तो वो कार्य करते हैं। इनके मैरिज को कहा जाता है बापला। ये एक पैट्रियार्कियल समाज होता है। संथाल ट्राइब जो है वो पैट्रियार्की पे बिलीव करते हैं और उसके साथ ही ये बहिर्विवाही होते हैं, मतलब बाहर बहिर्विवाही होते हैं। बहिर्विवाही से तात्पर्य अलग गोत्र में शादी से होता है। ये मेनली प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड प्रकार के होते हैं, प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड। इनकी त्वचा का रंग जो है काले रंग से लेकर के गहरा भूरा तक होता है। इनके कई गोत्र हैं और इनके युवा गृह को यानी कि यूथ होम जो होता है उसको कहते हैं घोटुल। यूथ होम को घोटुल कहा जाता है, घोटुल। इनमें एक विवाह की ही प्रथा है जनरली और दूसरा विवाह करने की बहुत इजाज़त इनमें नहीं होती है। इनमें विवाह के प्रकार को बापला कहते हैं, जिसमें सदाई, गोल्टाई, टुनकी, टुनकी, देन राजा रानी विवाह, किरिंग भी कहा जाता है। इसमें वधु मूल्य को, वधु मूल्य को पोन कहा जाता है, वधु मूल्य को पोन कहा जाता है। इसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण विवाह किरिंग बापला कहा जाता है, जिसमें माता पिता के द्वारा माध्यम से किया जाता है, उसको बोलते हैं किरिंग बापला। साथ ही किरिंग जवाई, जब कोई लड़की किसी पुरुष से संबंध रखती है तो वहाँ पर जो विवाह होता है उसको किरिंग जवाई कहा जाता है। इसमें सेवा विवाह भी बहुत प्रचलित है, यानी कि पोन देने में असमर्थ वधू ससुर की सेवा में वधु मूल्य चुकाता है, उसको बोलते हैं सेवा विवाह। संथाल समाज की सबसे कठोर सजा होती है बिटलाहा, जिसे सामाजिक बहिष्कार भी कह, कहा जाता है। यह निषिद्ध यौन संबंध से संबंधित होता है। इसके ग्राम प्रधान का नाम मैंने मांझी बताया था और उसके साथ ही जो ग्राम पंचायत की बैठक होती है, जो सिटिंग होता है, उसको बोलते हैं मांझियन बोलते हैं। मांझियन प्रथा इसमें चलती है, मांझियन। और अर्थव्यवस्था मूल रूप से ये खेतीहर होते हैं और इनके जो प्रेयर यानी कि देवता का नाम सिंह बुंगा, साथ ही मरंग बुरु भी होता है, मारंग बुरु भी होता है इनके देवता का नाम।
इनके धार्मिक प्रधान को क्या कहा जाता है? तो संथालों के धार्मिक प्रधान को कहते हैं नायके, और इनके गृह देवता का नाम होता है ओड़ाक बोंगा। नायके इनके धार्मिक प्रधान हो गए। संथालों का एक नया संप्रदाय भी है जिसका नाम है सफाहोर, और सफाहोर ये मुख्य रूप से ईश्वर यानी कि गॉड में जो है ज़्यादा आस्था रखते हैं। ये सोहराई फेस्टिवल के साथ ही हरियार सिम फेस्टिवल भी मनाते हैं। और इनकी जो ओल चिकी लिपि मैंने बताई, इसका आविष्कार किसने किया था? तो श्री रघुनाथ मुर्मू ने किया था। तो ये रघुनाथ मुर्मू ने इनका इसका आविष्कार 1934 ईस्वी में किया था और भारत सरकार द्वारा 2003 के संशोधन से इसे जो है 22 प्रमुख भाषाओं में शामिल कर लिया गया है। कौन सा संशोधन था? तो नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट था ये। तो the next point is Munda tribe. तो मुंडा ट्राइब स्पेशली छोटा नागपुर क्षेत्र रांची में रहते हैं और ये परसेंटेज में, झारखंड के परसेंटेज में 14.8% के साथ थर्ड नंबर पे आते हैं। ये स्वयं को हेरेको कहते हैं और ये कोलेरियन रेस से आते हैं। साथ ही इसको प्रोटे ऑस्ट्रेलॉयड भी कहा जाता है। प्रोटे ऑस्ट्रेलॉयड मुख्य रूप से वैसी जनजातियों को कहा जाता है जो श्रीलंका, श्रीलंका के बेद्दा जनजाति और साथ ही ऑस्ट्रेलिया के मूल निवास से संबंधित रखते हैं, सर इसीलिए उन्हें प्रोटे ऑस्ट्रोलाइड भी कहा जाता है। तो लैंड फॉर्म्स ये तीन तरह के यूज़ करते हैं। मुंडा जनजाति के द्वारा यूज़ किए जाने वाले तीन लैंड फॉर्म्स कौन कौन से हैं? तो पंकु, जो always fertile land is called Panku. Nagra, average fertile land is called Nagra, and Khirsi, sandy land is called Khirsi. Panku, Khirsi and Nagras. तो Mundas are divided in many gotras. तो इसमें बहुत सारे गोत्र होते हैं जिसमें ये डिवाइडेड होते हैं। तो यूथ हाउसेस को क्या कहते हैं? गति ओरा। Holy place near temple is called Sarna और Sarna. Holy place near temple is called Sarna और Sarna. Place where village council is held is called Akhda. Akhda. Place where ancestral bones are buried are called Sasan. तो जहाँ पे एंसेस्ट्रल बोन्स यानी कि पूर्वजों के बोन्स, हड्डियाँ जहाँ पे दबी होती हैं उसको बोलते हैं सासन, और मंदिर के नियर बाय वाली जगह को बोलते हैं अखड़ा। मुंडा जनजाति में बाल विवाह का प्रचलन काफ़ी कम है या नहीं है, और इसमें विधवा विवाह यानी कि विडो रीमैरिज का प्रचलन है, और इसमें वधु मूल्य को कुरी गोनोंग टाका कहा जाता है। कुरी गोनोंग टाका।
इसमें प्रचलित विवाह आयोजित विवाह है, वहीं सेवा विवाह जिसमें सास ससुर की सेवा जो है दामाद रख कर के करता है उसको भी कहा जाता है, ये भी काफ़ी प्रचलित है। हरण विवाह यानी कि हाट या मेले से किसी लड़की का हरण कर लेना तो उसको कहते हैं हरण विवाह, मुंडाओं में ये प्रचलित है। इसमें गांव का मुखिया होता है मुंडा और गांव की पंचायत को कहते हैं हातू। मुंडा के गांव की पंचायत को क्या कहते हैं? हातू। और गांव को मिलाकर बनने वाली जो पंचायत है उसको बोलते हैं पड़हा पंचायत, जो आपने काफ़ी सुना होगा। और पड़हा पंचायत का जो हेड होता है उसको क्या कहते हैं? तो वो कहलाता है मानकी। पड़हा पंचायत का हेड जो कि मुंडा में फेमस है वो है मानकी। ये मछली मारना, शिकार करना भी कहते हैं। नेक्स्ट is Oraon जनजाति या कुड़ुख, इसको क्या कहते हैं? कुड़ुख भी कहते हैं। उरांव जनजाति, उरांव जनजाति या कुड़ुख, ये सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन है झारखंड की, दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली है। ये मुख्य रूप से ये कुड़ख जो है उसका मतलब क्या होता है, ये अपने आप को जो मनुष्य होता है उसका मीनिंग होता है, ह्यूमन का मीनिंग होता है कुड़ुख। द्रविडियन रूट के होते हैं और इसमें पैट्रियार्कल समाज यानी कि पितृसत्तात्मक समाज ज़्यादा फेमस है। इसके दो विलेज हेड होते हैं, चीफ होते हैं, जिनका नाम, जिन्हें सेक्युलर यानी कि धार्मिक और रिलीजियस गुरु के नाम से जाना जाता है। उरांव की जनजाति के जो चीफ बनते हैं वो आनुवंशिक तौर पर बनते हैं, यानी कि वंशानुगत इनका समाज होता है, हेरिडिटरी। और विलेज चीफ या प्रधान को पाहन और महतो कहा जाता है। इनके विलेज काउंसिल पंचायत को क्या कहते हैं? पंचोरा कहते हैं। और यूथ होम को कहा जाता है घूमकुड़िया, यानी कि उरांव लैंग्वेज में इसे कहा जाता है जोखा रापा, जोखा रापा। उरांव जनजाति में सेम गोत्र में विवाह पूरी तरह से निषिद्ध है, गोत्र सेम नहीं होता है और इनमें बाल विवाह की प्रथा नहीं है। ये प्रतिवर्ष बैसाख के टाइम में विसु और सेंद्रा जो है वो शिकार करते हैं। शिकार कौन से करते हैं? सेंद्रा, फाकू सेंद्रा करते हैं और जेठ शिकार भी कहा जाता है। सेंद्रा शिकार, विसु शिकार और जेठ शिकार भी ये लोग करते हैं। इनमें समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार होती है और अविवाहित उरांव को चाकर या धाकर के रूप में कार्य किया जाता है। चाकर या फिर धाकर के रूप में ये कार्य करते हैं। इनमें बहुत प्रकार के आभूषण महिलाओं में प्रचलित हैं, जैसे गला में ये लोग हसूली पहनते हैं, गले का जो जो ज्वेलरी हो गई वो हो गई हसूली, मन के हार हो गए, नाक की नाक मुवरी या फिर बेसर हो गए, उंगली पे मूंदी पहनना, पैरों में पैंडी पहनना, माथे पे जो है पुरुष जो है स्पेशली जो फीमेल है वो धारण करते हैं पटुआ। माथे पे क्या धारण करते हैं? पटुआ धारण करते हैं। और ये जो है फागु सेंद्रा मतलब क्या हुआ? शिकार हो गया। और इसके साथ ही एक सामूहिक शिकार होता है जिसको बोलते हैं दौराहा शिकार। दौराहा शिकार को क्या बोलते हैं? सामूहिक शिकार। और इनके द्वारा एक शिकार किया जाता है जिसे कहते हैं जनी शिकार। जनी शिकार, जनी शिकार जो है वो कितने ईयर पे किया जाता है? तो ये होता है बारह वर्षों में। इससे क्वेश्चन आया हुआ है, जनी शिकार कितने वर्षों पे किया जाता है? तो हो गया ट्वेल्व ईयर्स। और इनके प्रमुख नृत्य का नाम यदूर है, यदूर, यदूर नृत्य by Oraon. Next tribe is Ho tribe. तो ये कौन से एरिया में रहती है? तो स्पेशली ये कोल्हान डिवीज़न में निवास करती है। हो ट्राइब को धनबाद में सरदार के नाम से भी जाना जाता है। ये स्पेशली मुंडारी लैंग्वेज का यूज़ करते हैं। और 1831 में हो विद्रोह हुआ था जिसमें दीकुओं को यानी कि अंग्रेज़ों और बाहरी लोगों को भगाने के लिए यहाँ पर इन लोगों ने प्रतिबद्धता दिखाई थी। हो विद्रोह 1831। ट्रेडिशनल ट्राइबल गवर्नमेंट सिस्टम, इसको कहते हैं मानकी मुंडा गवर्नमेंट, मानकी मुंडा गवर्नमेंट। ये प्रे करते हैं सिंह बोंगा की और इसमें आंधी मैरिज और दीकू आंधी मैरिज जो है काफ़ी फेमस है। ये मुख्य रूप से जो है लड़ाकू जनजाति इनको बताया जाता है, लड़ाकू जनजाति और प्रोटे ऑस्ट्रेलॉयड जो है लिप जनजाति के ये लोग हैं। और बारह चित्ती लिपि यूज़ करते हैं। ये कौन सी? बारह चित्ती लिपि यूज़ करते हैं। इनका प्रमुख पेय पदार्थ जो है वो है इली, इली हो, इली हो। साथ ही ये आदिम पूर्वजों के लिए रसोई घर के कॉर्नर में, जो रसोई घर है उसके कॉर्नर में उनके लिए पूजा का पवित्र स्थान होता है। और युवा गृह को क्या बोलते हैं? गीती ओड़ा, गीती ओड़ा। इनमें गोत्र को किली कहा जाता है। गोत्र को क्या कहा जाता है? किली कहा जाता है हो जनजाति में। और साथ ही आंधी विवाह, जिसमें माता पिता के द्वारा आयोजित विवाह को कहते हैं आंधी विवाह। और वधु मूल्य को कहा, क्या कहा जाता है? तो गोनोंग या पोन कहा जाता है। गोनोंग या फिर पोन कहा जाता है वधु, वधु विवाह को। ये मुख्य रूप से सिंह बोंगा की पूजा करते हैं और सर्वोच्च देवता भी इनके सिंह बोंगा, साथ ही पाहुई बोंगा है। ग्राम देवता को क्या कहते हैं? ये पाहुई बोंगा कहते हैं। पाहुई बोंगा इनके ग्राम देवता है।
तो गांव में बाहर वर्षा देव देवता का जो स्थान है उनको बोलते हैं देसाउली, देसाउली कहते हैं।